So hello everyone, welcome to our YouTube channel. और आज हम लोग इस वन शॉट revision सीरीज़ में देखने जा रहे हैं functions के बारे में, जो है class 12 computerscience का uh, तीसरा चैप्टर। तो चलिए शुरू करते हैं। functions क्या है? Functions defined as organised block of reusable code which can be called whenever required. वो रीयूजेबल कोड्स मीन्स उन कोड्स को जब हम लोग जब ज़रूरत पड़े तब उनको कॉल कर सके। कॉल कर सके का मतलब यहाँ बुलाना नहीं है, कॉल कर सके का मतलब यहाँ पे बोलेंगे कि कब किस फंक्शन को हम लोग यूज़ करेंगे, उसको बोलेंगे कॉल। जैसे आगे अगर हम कुछ कोड्स देखेंगे तो आप लोग समझ जाएंगे। तो पहले आगे चलते हैं advantages of using Python functions. Using functions we can avoid rewriting the same logic again and again in the program. अगर हम लोग functions को यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग बार बार सेम जो अगर कोई कोड रिपीट होने वाला है तो उसको बार बार लिखने से बच सकते हैं। We can track a large Python program easily when it is divided into multiple functions. और आखिरी है इसका reusability is the main achievement. इसका कहने का मतलब अगर कोई लार्ज प्रोग्राम है तो उसको हम लोग ईजिली ट्रैक कर सकते हैं अलग अलग functions लगा करके, मीन्स छोटा करके हम लोग उसको समझ सकते हैं। और तीसरा है रीयूजेबिलिटी, इसको बार बार हम लोग यूज़ कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास है टाइप्स ऑफ functions. एक सेकेंड, हाँ, types of functions. Types of function में पहला है बिल्ट इन फंक्शन, जिसका एग्जांपल है टाइप, इनपुट, प्रिंट वगैरह वगैरह। बिल्ट इन functions क्या होते हैं? Pre defined functions always available for use. ये पहले से डिफाइंड होते हैं और ये हमेशा अवेलेबल रहते हैं यूज़ करने के लिए। और एक और पॉइंट है, it is also known as, they are also known as library functions. इनको हम लोग लाइब्रेरी functions भी बोलते हैं। अगर क्वेश्चन पूछ दे कि which functions are known as library functions, तो हम लोग लिख सकते हैं बिल्ट इन functions. दूसरा टाइप ऑफ फंक्शन है यूजर डिफाइंड फंक्शन। नाम से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, यूजर डिफाइंड फंक्शन का मतलब होता है, एक second, user defined function. User defined function क्या होता है? फंक्शन फॉर फाइंडिंग फैक्टोरियल। जैसे एक एग्जांपल है कि फैक्टोरियल फाइंड करने के लिए जो फंक्शन होता है, यूजर डिफाइंड फंक्शन क्या defined by programmers according to their requirement. जिसका जैसा रिक्वायरमेंट होता है वैसा हम लोग इस फंक्शन को डिफाइन करते हैं। तीसरा होता है फंक्शन डिफाइन इन मॉड्यूल्स। आपको पता होगा python में बहुत सारे मॉड्यूल्स होते हैं, तो अलग अलग मॉड्यूल्स में अलग अलग तरह के फंक्शन डिफाइंड होते हैं। जैसे पहला पॉइंट इसका प्री डिफाइंड स्पेसिफिक मॉड्यूल्स, हर एक मॉड्यूल्स में अपना स्पेसिफिक फंक्शन डिफाइंड होता है। उसके बाद है अपना मैथ मॉड्यूल। जैसे मैथ मॉड्यूल एक एग्जांपल लिया गया, इसके अंदर आता है साइन, कॉस। एक एग्जांपल है स्टैटिस्टिक मॉड्यूल, जिसमें आता है मीन और मोड। अब देख लेते हैं defining a function. Defining a function का है, function content def keyword followed by parenthesis. मतलब कब किस तरह से हम लोग फंक्शन को डिफाइन कर सकते हैं, वो फंक्शन जिसमें डेफ कीवर्ड आ रहा हो। अगला है एनी इनपुट पैरामीटर या argument should be placed within this parenthesis. In parenthesis का साइन है, इसका मतलब कोई भी पैरामीटर या argument जो भी होगा उसे हम लोग पैरेंथेसिस के अंदर डालेंगे। अब आप सवाल हो सकता है कि पैरामीटर या argument क्या होता है, तो ठीक इसके अगले पेज पे वही लिखा हुआ है, पहले से कंप्लीट कर लेते हैं। There is a colon after end of def line. हर एक डेफ लाइन के बाद में एक कोलोन मिलेगा।
The first statement of a function can be optional string. जो पहला स्टेटमेंट होता है वो एक ऑप्शनल स्ट्रिंग हो सकता है। स्ट्रिंग आपको पता है क्या होता है। और पांचवा है function body can contain argument. Function के बॉडी में argument हो सकता है। तो सबसे पहले चलिए देखते हैं कि ये argument वगैरह parameters होते क्या हैं। तो सबसे पहले कॉलिंग अ फंक्शन, फंक्शन को कैसे कॉल किया जाता है। सबसे पहले हमने कहा था कि फंक्शन को कॉल किया जाता है, तो पहले उसका सिंटेक्स देख लेते हैं कि फंक्शन अंडरस्कोर नेम या फिर फंक्शन अंडरस्कोर नेम और फिर पैरेंथेसिस के अंदर parameters. जैसे इसका एक एग्जांपल है def F U N one string, मैंने S T R, S T R को जैसे लिखा गया pass a string to print statement. S T R का मतलब यहाँ पे क्या है कि कोई स्ट्रिंग डालेंगे हम लोग, उसके बाद प्रिंट एस टी आर और रिटर्न डालेंगे क्या, एफ यू एन के अंदर एक स्ट्रिंग डाले hello it is function calling, और उसके बाद एंटर दबाएंगे तो आउटपुट हमें दे देगा hello it is function calling. इसके बाद आ जाते हैं parameters एंड आर्ग्यूमेंट्स में। A parameter is a variable use to define particular value under a function definition. Parameter क्या होता है, एक वेरिएबल आप इसको समझ सकते हैं जिसके अंदर एक पर्टिकुलर वैल्यू हम लोग रखेंगे जब फंक्शन को डिफाइन करेंगे। और argument क्या होता है, it is a value pass to the function during the function call which is received for corresponding parameters defined in use function header. कहने का मतलब है argument का जो वैल्यू होता है वो पैरामीटर के करस्पॉन्डिंग रखा जाता है। शायद आप लोगों के लिए डेफिनेशन क्लियर होगी। थोड़ा आगे चलते एग्जांपल्स आप लोगों को और समझ में आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक फंक्शन का एग्जांपल यहाँ पे रखा दिखा लिखा गया है, जिसमें है कि def addition a comma b print a plus b. यहाँ पे ए और बी जो है वो parameters है। उसके बाद आप देख सकते हैं after press F five call the function, means F five से हम लोग कॉल कर रहे हैं फंक्शन को। उसमें क्या एक्स का वैल्यू पाँच रख रहे हैं, तो एडिशन में क्या होगा टेन कॉमा एक्स, यहाँ पे टेन और एक्स जो हो जाएगा वो argument हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फंक्शन का डेफिनेशन है और ये जो है ये फंक्शन की बॉडी ऑफ फंक्शन है और लास्ट में क्या हो रहा है, फंक्शन कॉल हो रहा है। उसके बाद आगे चलते हैं पासिंग पैरामीटर। पासिंग पैरामीटर क्या है, किस तरह से पास कर सकते हैं। पहला है डिफ़ॉल्ट पैरामीटर वैल्यू, जैसे my function a comma b c equal to ten, मतलब कि एक बार अगर हम लोग इस तरह से डाल दिए कि ए कॉमा बी और सी इक्वल टू टेन, तो थ्रू आउट द फंक्शन सी का वैल्यू टेन ही रहेगा, ए और बी का वैल्यू बदलता रहेगा। उसके बाद देख लेते हैं keyword named argument, we can declare value using name. और तीसरा है positional argument, arguments needed to be included in proper position और ऑर्डर, जैसे कि complex four comma eight. Positional argument थोड़ा सा समझने वाला है, जैसे कि इसमें पोजीशन का बहुत ज़्यादा रोल होता है। जैसे अगर कॉम्प्लेक्स फोर कॉमा एट है तो आप लोग को पता है कॉम्प्लेक्स नंबर में एक इमेजिनरी नंबर आता है, तो अगर फोर पहले है एट पहले है तो आउटपुट देखिए फोर प्लस एट जे आ रहा है। जे जहाँ पे क्या है इमेजिनरी नंबर है, मैंने एट जे जो पूरा है वो इमेजिनरी हो जा रहा है। यही अगर यहाँ पे पोजीशन अगर चेंज हो जाता तो आउटपुट भी हमारा चेंज हो जाता। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं scope of variable. Scope of variable का है क्या है, part of program where a variable is accessible is called scope of variable. वो पार्ट जहाँ पे जो वेरिएबल है वो एक्सेसिबल है, यूज़ किया जा सकता है, उसे बोलते हैं स्कोप ऑफ वेरिएबल। इसमें दो टाइप आते हैं, एक लोकल वेरिएबल या फिर लोकल स्कोप, एक ग्लोबल वेरिएबल या फिर ग्लोबल स्कोप। ये डिफरेंस आपको याद होना चाहिए। चलिए देख लेते हैं आ, Local variable declared with a function, global declare outside the function. Local variable क्या है? फंक्शन uh, के अंदर डिक्लेयर किया जाता है और ग्लोबल वेरिएबल फंक्शन के बाहर डिक्लेयर किया जाता है। Local variable is accessible only within a function where it is declared. जहाँ पे डिक्लेयर किया जा रहा है सिर्फ वहीं पे एक्सेसिबल है, लेकिन ग्लोबल वेरिएबल क्या accessible throughout the program. Local variable को एक और नाम से जाना जाता है इंटरनल वेरिएबल से, और ग्लोबल वेरिएबल का दूसरा नाम है external variable. Local variable of two functions may be declared with same name. Local variable का दो फंक्शन को सेम नेम से डिक्लेयर कर सकते हैं, but no two global variable in a program may have same name. किसी भी दो ग्लोबल वेरिएबल का सेम नेम नहीं हो सकता एक ही प्रोग्राम में। जैसे अगर एग्जांपल आप देखना चाहें तो एग्जांपल में देख सकते हैं ए इक्वल टू टेन, जो कि एक ग्लोबल वेरिएबल है, जो थ्रू आउट द फंक्शन ए का वैल्यू टेन रखेगा। वही अगर फंक्शन के अंदर अगर हम लोग देखें तो ये है लोकल वेरिएबल, जहाँ पे c equal to zero, c equal to a plus i return c, यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा लोकल वेरिएबल। आगे चलते हैं, new name space. Name space क्या है? A system to make sure that all the names in a program are unique and can be used without any conflict. ये एक तरह का सिस्टम है, आप समझ सकते हैं, जहाँ पे all the names in a program are unique, हर एक नेम क्या होता है, यूनिक होता है, and can be used without conflict. किसी भी कॉन्फ्लिक्ट के बिना हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे एक स्टार बना हुआ है यहाँ पे, in Python L E G B rule is used to decide the order in which the name spaces are to be search for scope resolution. मतलब एल ई जी बी बोल के एक रूल होता है python में, ये रूल आप देख सकते हैं यहाँ पे। एल का मतलब होता है लोकल, ई का मतलब इनक्लोज, जी का मतलब ग्लोबल, बी का मतलब बिल्ट इन। लोकल मतलब क्या, डिफाइन इनसाइड द फंक्शन, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इनक्लोज मतलब नाम से समझ में आ रहा है, define inside closing enclosing functions. Global मतलब define the upper most level, और बिल्ट इन का मतलब reserve names in Python built in modules. आप समझ रहे हो कि इसी सीक्वेंस में या इसी रूल को फॉलो करते हुए python में क्या होता है, नेम स्पेस का रूल फॉलो होता है। यहाँ पे आप एक फिगर देख सकते हैं, ये फिगर यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि पहले लोकल, फिर इनक्लोज्ड, फिर ग्लोबल और फिर बिल्ट इन। तो ये एक बेसिक revision था लास्ट मोमेंट के लिए हैंड रिटन नोट से। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और बहुत ही कम समय में आप लोग बहुत सारा चीज़ रिवाइज़ कर पाए होंगे। सो स्टे ट्यून्ड, बाकी भी चैप्टर्स के वीडियो जल्द से जल्द अपलोड हो जाएंगे revision के लिए। Keep studying, keep hard work. Thank you.